नमस्कार दोस्तों, आईपीएल 2024 में एक और रोमांचक मैच के लिए तैयार हो जाइए। आज वानखेड़े स्टेडियम, मुंबई में मुंबई इंडियंस और Kolkata Knight Riders के बीच एक हाई वोल्टेज मुकाबला होने वाला है। आज के वीडियो में power play score, toss winner, first innings का क्या स्कोर रहेगा, आज के मैच में कौन बाजी मारेगा, ये सारी जानकारी दी जा रही है। इस आईपीएल सीजन में मुंबई इंडियंस का प्रदर्शन कुछ खास नहीं रहा है। 10 मैचों में से उन्होंने सिर्फ 3 जीते हैं और सात में उन्हें हार का सामना करना पड़ा है। दूसरी ओर Kolkata Knight Riders अब तक 9 मैचों में 6 जीत हासिल कर चुकी हैं और पॉइंट्स टेबल में दूसरे स्थान पर काबिज हैं। अब हम भारत के नंबर 1 क्रिकेट मैच टिप्पर द्वारा बताए गए आज के मेगा जैकपॉट क्रिकेट मैच की भविष्यवाणी पर आते हैं कि aajka match kaun jitega। आईपीएल के इतिहास में भले ही मुंबई इंडियंस का Kolkata Knight Riders के खिलाफ दबदबा रहा हो, लेकिन पिछले कुछ मुकाबलों में केकेआर ने पलड़ा भारी कर दिया है। आंकड़ों पर नजर डालें तो मुंबई इंडियंस ने कुल 32 मैचों में से कोलकाता को 23 बार हराया है। हालांकि पिछले 5 मुकाबलों में कोलकाता ने 3 में जीत अपने नाम की है। Our today match report is Mumbai Indians यह मैच जीतेगी। पिच रिपोर्ट की बात करें तो वानखेड़े स्टेडियम के इस पिच पर गेंदबाजों और बल्लेबाजों दोनों को मदद मिलने वाली है। इस सीजन में मुंबई इंडियंस यहां 2 से 2 मैच जीती और हारी है, जबकि कोलकाता के लिए वानखेड़े हमेशा से एक अनलकी ग्राउंड रहा है। अगर टॉस की बात करें तो आज के मैच में सिक्का किसके पक्ष में गिरेगा? हमारी 100% मैच भविष्यवाणी के अनुसार इस मैच में toss prediction, toss Mumbai Indians toss जीतेगी। टॉस की कोई रिपोर्ट या विश्लेषण नहीं होता है, बस एक अनुमान है। लाइक, सब्सक्राइब करें, कमेंट्स में आपकी विनिंग टीम बताएं। मुंबई इंडियंस इस सीजन पूरी तरह से बिखरी हुई नजर आ रही है। प्लेऑफ में जगह बनाने के लिए टीम को बचे हुए सभी मैच हर हाल में जीतने होंगे। पूरे सीजन में मुंबई इंडियंस के लिए जसप्रीत बुमराह एकमात्र उम्मीद की किरण रहे हैं। क्या वो आज अपने प्रदर्शन से टीम को जीत की ओर ले जा पाएंगे? बल्लेबाजी में तिलक वर्मा के अलावा किसी भी खिलाड़ी का प्रदर्शन संतोषजनक नहीं रहा है। विशेष रूप से कप्तान हार्दिक पांड्या पूरे सीजन में एक फ्लॉप शो रहे हैं।
अगर Mumbai Indians की टीम पहले बल्लेबाजी करती है पहली पारी में छह ओवर के पावर प्ले में वानखेड़े स्टेडियम, मुंबई मैदान की पिच और पूर्व के मैचों में खिलाड़ियों के प्रदर्शन के आधार पर बावन टू इकसठ के बीच स्कोर कर सकती है। दूसरी ओर 20 ओवर की पहली पारी में लंबी पारी में स्कोर 188 टू 217 के बीच हो सकता है। लाइक, सब्सक्राइब करें, कमेंट्स में आपकी विनिंग टीम जरूर बताएं। Kolkata Knight Riders ने प्री सीजन में कई मजबूत बदलाव किए, लेकिन सुनील नरेन को ओपनर के रूप में भेजने का उनका दांव सबसे सफल साबित हुआ। केकेआर के सलामी बल्लेबाज फिल साल्ट और सुनील नरेन इस सीजन में 400 रनों के आंकड़े को छूने के बेहद करीब हैं। इनकी तूफानी शुरुआत मुंबई के लिए चिंता पैदा कर सकती है। दोस्तों, यह मुकाबला दोनों टीमों के लिए बेहद अहम है। रोमांचक क्रिकेट एक्शन के लिए तैयार हो जाइए।
दोस्तों, हमारी लगातार toss prediction, मैच भविष्यवाणी, पावर प्ले स्कोर रन, पहली पारी में कितने रन बनेंगे, बैक टू बैक पास होती जा रही है। हमारी मैच भविष्यवाणी जानने के लिए हमारे Telegram लिंक से कनेक्ट होना है। वो डिस्क्रिप्शन में दिए हुए Telegram लिंक पर क्लिक करके हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं।